हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज आपको यहाँ पे दिख रहा है शिक्षा शास्त्र, ये दिख रहा है आपको, है ना, बीएड, जिन्होंने UPHESC वाला फॉर्म भर रखा है, UPHESC से संबंधित कौन सा एडवर्टाइज नंबर इक्यावन, किस पद के लिए आप सबको पता है, मोस्ट पॉपुलर हो गया इस समय पद है असिस्टेंट प्रोफेसर का, है ना। उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट को लेकर वैकेंसी आई थी, उसमें शिक्षा शास्त्र के टीचर को लेकर आई ही उस आई है, उसके साथ साथ बीएड वाले टीचर को लेकर आई है। बीएड वाले टीचर को लेकर तो इश्यू चल रहा है इस समय, लेकिन वो भी शॉर्ट आउट हो जाएगा। तो आज मैं वही वीडियो लेके आई हूँ कि 2021 में कैसा पेपर आया था इसको लेकर। और आपको पता है कि हमारे सब्जेक्टिव 70 क्वेश्चन आते हैं, इसमें प्लस जीएस के 30 क्वेश्चन आते हैं, नेगेटिव मार्किंग कोई नहीं होती है, पूरे 100 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और 30 नंबर का हमारा इंटरव्यू होता है, 30 नंबर है दोस्तों, ये 30 कुल मिला के 130 नंबर है हमारे लिए, 100 का हमारा रिटर्न है और 30 का हमारा इंटरव्यू है। 100 में भी बट इन्होंने डिवाइड कर दिया है, 70 का हमारा सब्जेक्टिव है, 30 का हमारा जीएस का है। तो इस तरह से है। तो इसमें जो 70 नंबर के 70 क्वेश्चन आए हैं, आज मैं उनको लेकर आई हूँ, लेकिन आज मैं 24 क्वेश्चन लेके आई हूँ इकट्ठे। बहुत सारे क्वेश्चन जो है बहुत बड़ी वीडियो भी हो जाती है और याद करना टफ भी हो जाता है, क्योंकि मेरा ये मानना आप जितना भी पढ़ें उसको रिवाइज़ ज़रूर करें, क्योंकि एग्ज़ाम में क्या होता है हम पढ़ बहुत सारा लेते हैं और एग्ज़ाम में क्या होता है जब हम क्वेश्चन पे चारों ऑप्शन मिलते हैं हमें, जब 1 2 3 4, तो हम क्या होता है कंफ्यूज जाते हैं, ये भी ये है इसका सही, ये है इसका सही। जब हम बिल्कुल अच्छे से पढ़े होंगे तो हमें डेफिनेटली पढ़ा होगा नहीं इसका ये वाला सही है, तो उसका रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए जितने भी क्वेश्चन मैं करा रही हूँ उस वीडियो को रिपीट करके आप दोबारा देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो आपके काम की वीडियो हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन ये देखिए कौन सा आया था, ये मैंने खुद पढ़ा हुआ है इसलिए इसको ज़रा वो कर लीजिएगा कि सोचिएगा मत कि ये कैसे पेंसिल से लिख रखा है। तो यहाँ पर ये देखिए पहला क्वेश्चन है कि डेल का अनुभव शंकु मुख्यतः किससे संबंधित है। तो इसके पूरे यहाँ पे पूछे हैं क्वेश्चन की हार्डवेयर के प्रयोग से, आधुनिक तकनीकी के प्रयोग से, साहित्य के प्रयोग से या पुनर्बलन के प्रयोग से। तो यहाँ पे उत्तर आपको पता ही है, आंसर देखो ये बी दिख रहा है, तो इसका मतलब यूज़ ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी, आधुनिक तकनीकी के प्रयोग से। और पूरा यहाँ पे इन्होंने डेल ने जो है श्रव्य दृश्य सामग्री का पूरा वर्गीकरण किया है और इनका जो शंकु का मॉडल आया 1969 में आया, सब मैंने जब पढ़ा था तो लिख रखा था। तो पूरा यहाँ पे इन्होंने ये डिटेल भी रखा है। और ये जिस बुक से मैं पढ़ा रही हूँ आपको पता है, बुक पूरी आपको थंबनेल में दिख गई होगी, यूथ कंपटीशन टाइम की बुक है, ये भी बता दूँ आपको, अच्छी बुक है। इसमें सारे पेपर दिए हैं पिछले वर्ष के, पीजीटी के, असिस्टेंट प्रोफेसर के, जीडीपी यानी कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में जो टीचर टीचर होते हैं उनके लिए, जीआईसी के पिछले ईयर्स के पेपर हैं, डाइट वाले पिछले ईयर्स के पेपर, बहुत सारे पेपर दिए हैं इसमें, ठीक है। छत्तीसगढ़ बीईओ वाला भी पेपर इसमें दिया हुआ है। तो आप ये चाहे बुक खुद भी ले सकते हैं, इसकी तैयारी कर सकते हैं, और चाहे तो ये वीडियो देखकर भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये है, इसमें देखिए लिखा है, डेल के अनुभव शंकु मुख्यतः आधुनिक तकनीक का प्रयोग से संबंधित है, ठीक है। अप्रत्यक्षता से प्रत्यक्षता की ओर ले जाता है। बहु इंद्रिय अनुदेशन के लिए एडगर डेल नाम है इनका, ने दृश्य श्रव्य साधनों की सहायता से अनुभवों के आधार पर एक विशेष प्रकार का वर्गीकरण प्रस्तुत किया, जिसे डेल ने अनुभव का त्रिकोण या शंकु की संज्ञा दी। इस अनुभव शंकु में विभिन्न प्रत्यक्ष अनुभवों को लेकर से लेकर चिं अमूर्त चिंतन तक जितने भी प्रकार के अनुभव विभिन्न सहायक साधनों द्वारा हो सकते हैं, उन अनुभवों को प्रदान करने में सहायक साधनों को विभिन्न श्रेणियां प्रदान करने का प्रयत्न किया है। इन्होंने बहुत सारी श्रेणियां बना दी इनकी। ये देखिए पूरा इनका शंकु है, पूरी इनकी श्रेणियां बनी हुई हैं कि प्रत्यक्ष और वास्तविक अनुभव, उसके बाद आयोजित कृत्रिम अनुभव, फिर अभिनय करना, प्रदर्शन, भ्रमण, प्रदर्शन सामग्री, चलचित्र, शांत चित्र, रेडियो प्रसारण, दृश्यात्मक संकेत और मौखिक संकेत, पूरे ये इनके प्रभाव हैं। ये इनका पिरामिड है, अधिगम पिरामिड इसे कहते हैं, ठीक है। ये इन्होंने पूरा इसमें दिया हुआ है, पूरी अपनी सामग्रियों के बारे में दिया रखा है कि अनुभव के बारे में क्या है। अनुभव अगर हम करेंगे तो इंद्रियों द्वारा बच्चों को वास्तविक अनुभव होगा, किस किस चीज़ का हम उदाहरण करेंगे, प्रोजेक्ट कार्य कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो बच्चे अपने आप अनुभव से करते हैं ना, प्रोजेक्ट वगैरह कोई होता है, सामाजिक जीवन से जुड़ी हुई कोई भी सर्वेक्षण उन्हें दे दीजिए करने को तो भी उनका अनुभव खुद होता है। फिर क्या लिखा है, कृत्रिम अनुभव का भी पूरा लिखा हुआ है। कृत्रिम अनुभव करेंगे, कोई हमने मॉडल दे दिया, भाप का इंजन का मॉडल बना दिया या कोई डैम बना दिया, तो उन्हें मॉडल पता चलेगा कि इस तरह का ओरिजिनल कहीं और बना है, ये मॉडल है। अभिनय अनुभव का क्या है कि किसी भी अभिनय में भाग दिला दिया, किसी भी मॉडल का, जैसे महाराजा अशोक का ड्रामा करा दिया, उसमें अशोक जैसा आपको एक कैरेक्टर दे दिया तो आपको खुद को अनुभव हो गया। तो ये इनके सारे मॉडल हैं, ये ये याद कर लेना आप। एडगर डेल के नंबर तो याद कर लीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। ये आ सकता है कितने नंबर के अनुभव दिए हुए उन्होंने पूरे अनुभव को लेकर, ये पूरा इन्होंने दे रखा है। इनके देखिए पूरे ग्यारह हैं, तो ये आप पढ़ लीजिएगा एक बार इसको, ठीक है, जिससे कि आपको इसको पढ़ने में आसानी। वैसे तो आप तुरंत ही इसके जो इनके प्रभाव हैं इनको पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे। जैसे आपने चलचित्र पढ़ा तो आप समझ ही जाएंगे चलचित्र से रिलेटेड कोई ना कोई इसमें चीज़ दिखा दी जाएगी, टीवी से संबंधित कोई चीज़ दिखा दी जाएगी टीवी में, तो इस तरह का है। दूसरा इसमें क्वेश्चन ये दिया है, इनमें से कौन संज्ञानात्मक क्षेत्र के अवबोध उद्देश्य में शामिल नहीं है। अवबोध उद्देश्य का मतलब क्या हुआ, अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो अंडरस्टैंडिंग और उसके साथ साथ फिर कौन सा क्षेत्र होगा, संज्ञानात्मक को कहेंगे कॉग्निटिव, इस चीज़ को याद रखना। तो इसमें उत्तर इसका क्या है, सी दिया है, यानी कि विश्लेषण। विश्लेषण में जो है वो संज्ञानात्मक क्षेत्र के अवबोध उद्देश्य में शामिल ये नहीं होता है विश्लेषण।
तो यहाँ पे पूरा लिखा है ये संज्ञानात्मक क्षेत्र का अवबोध उद्देश्य, अबोध ज्ञान, अवबोध अलग है, अबोध, अबोध ज्ञान से उच्च स्तर का उद्देश्य होता है इनका कि जैसे हमें ज्ञान ना हो फिर हम उच्च स्तर का ज्ञान प्राप्त कर लें। अवबोध का अर्थ होता है नवीन ज्ञान के प्रति समझ विकसित करना, कोई नया ज्ञान मिला है उसके प्रति हम जो है समझ विकसित करें। अवबोध का अर्थ ग्रहण के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। अवबोध उद्देश्य की प्राप्ति संप्राप्ति पर विद्यार्थी अनुवाद, बहिर्वेशन और व्याख्या तीन प्रकार की क्रिया करता है। अतः विश्लेषण संज्ञानात्मक क्षेत्र के अवबोध उद्देश्य में शामिल नहीं है। ठीक है, विश्लेषण जो है हम <clears throat> विश्लेषण कर रहे हैं मतलब किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा विश्लेषित कर रहे हैं। अवबोध में क्या है, कोई नया ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, उसमें आप विश्लेषण नहीं करेंगे, है ना। नए ज्ञान प्राप्त करने में क्या होता है, जस का तस ज्ञान प्राप्त करना, उसका विश्लेषण नहीं करना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, प्रत्ययों के शिक्षण हेतु निम्न में से किसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। ठीक है, which of these should not be use for teaching concept. Teaching concept में किसे नहीं यूज़ करना चाहिए, नहीं पूछा है तो इसका सी उत्तर लिखा है कि हमें किसे यूज़ नहीं करना चाहिए, वो लिखा है कि साइन साइनोटिक्स, है ना, साइनेक्टिक्स शिक्षण प्रतिमान, साइनेटिक्स, हाँ इंग्लिश में सही लिखा, साइनेटिक्स मॉडल ऑफ टीचिंग। ठीक है, तो यहाँ पे पूरा यहाँ पे दिया हुआ उन्नीस सौ इकसठ में मैंने लिख रखा है। ये किसने दिया था मॉडल, विलियम जे जे गार्डनर ने। रचनात्मक शोध का शोध का ये मॉडल था इनका। ठीक है, इसको और जो मॉडल है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं टीचिंग कॉन्सेप्ट में। एक तो प्रत्यय अर्जन शिक्षण प्रतिमान, उन्नत संगठक शिक्षण प्रतिमान और चिंतन शिक्षण प्रतिमान, ये तीनों आप यूज़ करते हैं, लेकिन ये वाला यूज़ नहीं करते हैं शिक्षण हेतु। ठीक है, याद रखिएगा, पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये साइन साइनेक्टिक शिक्षण प्रतिमान का प्रयोग नहीं करना चाहिए शिक्षण हेतु प्रत्ययों के। शिक्षण प्रतिमान शिक्षण सिद्धांतों का आदि रूप माने जाते हैं, जो भी हैं शिक्षण सिद्धांतों के आदि रूप में, पुराने रूप। शिक्षण प्रतिमान में शिक्षक अपनी अनुदेश अनुदेशात्मक सामग्री का चयन करता है और अपने कक्षीय शिक्षण को नियंत्रित करता है। जो उनकी कक्षा चल रही है उसमें शिक्षण अच्छे से हो। शिक्षक अपने विद्यार्थियों के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षण प्रारंभ करने से पहले शिक्षण कार्यों का ही जो योजना बनाता है उसे शिक्षण प्रतिमान कहते हैं। मतलब अपना बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षण प्रारंभ होगा उससे पहले वो अपनी योजना बना लेता है कि मुझे क्लास में कैसे पढ़ाना है। अगला है यहाँ पे संप्रेषण विचार विनिमय के मूड में विचारों तथा भावनाओं को परस्पर जानने तथा समझने की प्रक्रिया है। ये कथन किसने दिया है? ठीक है, यानी कि कम्युनिकेशन से संबंधित है। Communication is the sharing of ideas and feeling in a mood of maturity.
मेच्योरिटी नहीं होगा भाई, ये क्या होगा, मेच्योरिटी, ठीक है, मेच्योरिटी लिखा है पूरा। This statement was given, किसने दिया है ये, तो संप्रेषण, तो ये जो दिया है ये उत्तर है यहाँ पे एडगर डेल ने दिया है। किसने दिया है, एडगर डेल ने दिया है ये। तो इस चीज़ को याद कर लीजिएगा, और जिसे जैसे भी डेफिनेशन याद हो पाए, इंग्लिश में इंग्लिश में, तो हिंदी में तो हिंदी में, ठीक है। तो आप इसको ये है कि कुछ लोग तो भाई रट लेते हैं डेफिनेशन, लेकिन कुछ लोग क्या है, कुछ उनके शब्दों को पकड़ लेते हैं। वैसे मेरे हिसाब से आप शब्दों को पकड़ लीजिए, जैसे संप्रेषण और विचार पकड़ लीजिए, मूड के विचार पकड़ लीजिए, है ना, और जानने और समझने की प्रक्रिया पकड़ लीजिए। दो तीन शब्द की मूड के विचार कहीं आएगा और जानने और समझने की प्रक्रिया। इसको आप अगर ऐसे देख लेंगे ना तो आपको ये डेफिनेशन जो है पूरी याद भी नहीं रहेगी ना, तो भी आप जैसी डेफिनेशन देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये एडगर डेल के द्वारा दी गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि पहले पत्राचार शिक्षण संस्थान की स्थापना दिल्ली विश्वविद्यालय में हुई, किस वर्ष हुई? पत्राचार शिक्षण संस्थान की बात हो रही है, ठीक है। पत्राचार का मतलब क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस वाली जो एजुकेशन होती है ना, उसके थ्रू जो एजुकेशन होती है, वो इंस्टीट्यूट जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी में बना, वो किस ईयर बना? तो यहाँ पे देखिए उत्तर लिखा है पांचवे का, ये देखिए पूरा ये यहाँ पे सी लिखा, सी का मतलब उन्नीस सौ बासठ में हुई, ठीक है, लिखा है डी, तो ये इसको याद कर लीजिएगा 1962। किसी की अगर कोई आपकी जो डेट ऑफ बर्थ किसी से लिंकअप हो रही हो या किसी कुछ आपको याद हो, उससे लिंकअप कर लेंगे तो याद हो जाएगा। वैसे क्या होता है, ये जितने भी क्वेश्चन होते हैं ना इस तरह के फैक्चुअल टाइप, तो इन्हें याद करना थोड़ा टफ रहता है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, डेफिनेशन किसी से लिंकअप कर लीजिए, क्योंकि डेफिनेशन, डेफिनेशन के साथ साथ आपको ये जो डेट, ये जो डेट हैं जितनी भी ईयर हैं, इनको भी अगर लिंकअप कर लेंगे तो आसानी से याद हो जाएंगे आपको ये, अदरवाइज़ बहुत जल्दी भूल जाते हैं सब लोग। मेरे साथ भी ऐसा ही है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो इससे ये होगा कि भूलेंगे नहीं, और इससे संबंधित जो है क्वेश्चन जो है अवश्य आएगा एग्जाम में, इस इससे भी हम नहीं बच सकते, तो हम इसका कोई ना कोई तोड़ निकाल सकते हैं। ये दूरस्थ शिक्षा उन्नीस सौ बासठ में एक पायलट प्रोजेक्ट पत्राचार पाठ्यक्रम के साथ शुरू हुई, जिसके कारण डीयू के स्कूल ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स और सतत शिक्षा का जन्म हुआ। तो आप ये भी याद रख लीजिए कि डीयू में क्या हुआ, इसका जो विकास है एक किसी पाठ्यक्रम जो शुरू हुआ था, इनका पायलट प्रोजेक्ट था, उसके थ्रू हुआ था। ये दूरस्थ शिक्षा the school of correspondence course and continuing education, continuing education का मतलब क्या है, जिनकी एजुकेशन पूरी नहीं हो पाती वो पत्राचार के माध्यम से अपनी एजुकेशन पूरी कर लें, घर बैठे पूरी कर लें, ठीक है, उसके लिए ये इसके रूप से इसे जाना जाता है। इस चीज़ को याद कर लीजिएगा, ठीक है।
तो फैक्चुअल क्वेश्चन जो डे, जो किसी डेट को लेकर आते हैं तो कैसे भी करके याद कर लीजिए, ज़रूर क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, कोई भी एग्ज़ाम हुआ। अगला क्वेश्चन यहाँ पे निम्न को विकसित करने हेतु सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग किया जाता है। सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग किसके लिए करते हैं हम लोग, यानी कि माइक्रो टीचिंग की यहाँ पे बात हो रही है। तो यहाँ पे उत्तर देखिए लिखा है पूरा कि जब हम अभिक्रमित अनुदेशन जो सामग्री निर्माण कौशल है उसके लिए जब हम वो करते हैं तो हमें माइक्रो टीचिंग की ज़रूरत होती है। और जो अनुदेशन, ये जो अनुदेशन के संबंध में है पूरा लिखा है, अभिक्रमित अनुदेशन मैंने आपको यहाँ पे लिख भी रखा है, दो तरह का होता है, एक होता है रेखीय और एक होता है शाखीय। देखिए रेखीय शाखीय आपने पढ़ा ही होगा। रेखीय मतलब एक आपने टॉपिक पढ़ लिया, फिर तुरंत ये जो उन्होंने टेक्निक बनाई थी स्किनर ने, फिर आप दूसरे टॉपिक पे आ जाएंगे, फिर आप तीसरे टॉपिक पे आ जाएंगे, ऐसे आप रेखीय सीखते चले जाएंगे। और शाखी में क्या होता है, एक यहाँ पे टॉपिक है फिर इधर है, इसको जब पार कर लेंगे फिर आप दूसरे पे आएंगे, मतलब ऐसे उसमें शाखाएं बनी हैं, एक से दूसरी शाखा, आप सीधे नहीं आ सकते। इस तरह से रेखीय और शाखीय में, शाखीय जो है यहाँ पे पूरा लिखा है कि शाखीय क्राउडर ने दी थी, ये देखिए यहाँ पे लिख रखा है C R O W D E R Crowder, और स्किनर ने दी थी रेखीय। तो आप इसको भी देख लीजिएगा ध्यान से। और रेखीय शाखीय के संबंध में क्वेश्चन जरूर आएगा। तो लिखा अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री का निर्माण निर्माण जो है कौशल को विकसित करने हेतु सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग किया जाता है। यानी कि अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री हम जब निर्माण करेंगे, यानी कि स्किनर ने जब ये सामग्री निर्माण की थी तो माइक्रो टीचिंग की उन्हें ज़रूरत पड़ी थी, क्योंकि माइक्रो टीचिंग का मतलब होता है छोटी सी पढ़ाई, फिर आगे बढ़ जाओ, फिर थोड़ा सा पढ़ो, फिर आगे बढ़ जाओ, छोटे छोटे चैप्टर बनते हैं आजकल माइक्रो टीचिंग को लेकर। तो वही यहाँ पे ये इन्होंने जब इन्होंने रेखीय अभिक्रमण वाली जो विधि बनाई थी उसमें छोटी छोटी टीचिंग वो सीख ली तो आप आगे बढ़ जाओ, फिर आगे बढ़ जाओ, है ना। तो इसलिए जब आप इनको बनाएंगे अभिक्रमित अभिक्रमित अनुदेशन को, तो आपको किसकी ज़रूरत पड़ेगी, माइक्रो टीचिंग की ज़रूरत पड़ेगी। प्रोग्राम जब आपको बन programmed instruction material preparation skill के लिए। तो यहाँ पे पूरा लिखा है अभिक्रमित अनुदेशन में पाठ्य सामग्री को छोटे छोटे पदों में विभक्त किया जाता है। देखो लिखा है प्रत्येक पद किसी विशिष्ट उद्देश्य से संबंधित होता है, ठीक है। उस उद्देश्य की प्राप्ति की पुष्टि हेतु जांच प्रश्न भी होते हैं। जैसे आपने एक चीज़ क्लियर कर ली, आपने उसके आंसर दे दिए, जब वो लगेगा उन्हें कि आप इसको पास करेंगे तब आप अगले पॉइंट पर आएंगे। जैसे आजकल गेम वगैरह नहीं होते, गेम्स देखे होंगे आपने कि पूरी एक पहले एक एक भैया एक लेवल पार करिए फिर दूसरे लेवल पे आप जाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही समझ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिया हुआ है। तो जांच की, जांच के प्रश्न दिए जाते हैं जिन्हें शिक्षार्थी को पद को पढ़ने के बाद हल करना होता है। और यदि शिक्षार्थी पद को पढ़ने के बाद अच्छी तरह समझ जाता है तो जा, जांच के प्रश्न अगर आपके उत्तर सही होते तो अगले पद पर आप अपने आप बढ़ जाते हैं। फिर जब आपका वो पद भी हो जाता है तो फिर आप आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे करके आपका पूरा जो है पूरा हो जाता है और पूरा यहाँ पे आगे बढ़ता रह, बढ़ाते रहते हैं। इसीलिए अभिक्रमित आठ सामग्री स्वतः अनुदेशात्मक सामग्री के रूप में होती हैं। ठीक है, स्वतः बच्चा अपने आप अनुदेशन उसे मिलता है बच्चे को और खुद आगे बढ़ता चलता है। अब यहाँ पे ये अगला क्वेश्चन है, आपको दिख रहा होगा ये कि शिक्षण मशीन के प्रतिपादक कौन थे, यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए बी उत्तर दिया है S L Pressey. S L Pressey जो थे शिक्षण मशीन के जो प्रतिपादक थे वो थे। और ये पूरा लिखा हुआ है कि शिक्षण मशीन मूल रूप से यांत्रिक उपकरण थे जो शैक्षिक सामग्री प्रस्तुत करते थे और छात्रों को पढ़ाते थे। ठीक है, शिक्षण मशीन जो है इसमें क्या था, ये मशीन जैसी थी, इसमें एक क्वेश्चन दिखता था, बच्चा आंसर देता था, फिर उसका अगले पायदान पे पहुंच जाता था। ठीक है, इस तरह से ये थी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किसने नैतिक विकास की छह अवस्थाएं सुझाई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के बहुत क्वेश्चन आते हैं। नैतिक विकास की छह अवस्थाएं किसने सुझाई? तो यहाँ पे आपको उत्तर दिख रहा है कि कोहलबर्ग ने उन्होंने छह अवस्थाएं बताई थी नैतिक विकास की, तो इसको याद रखिएगा। और कोहलबर्ग ने पियाजे के द्वारा प्रस्तुत नैतिक विकास से संबंधित विचारों को विस्तृत कर दिया था और तार्किक चिंतन के तीन स्तरों, जिनमें प्रत्येक के सोपान हैं, के रूप में नैतिक विकास की तीन अवस्थाओं को छह उप अवस्थाओं में इन्होंने विभाजित कर दिया था। ठीक है, वैसे इनकी तीन अवस्थाएं थी लेकिन उनको उन्होंने छः में विभाजित कर दिया था। ये पूरा इनका ये लिखा हुआ है। ठीक है, तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे। तो पूर्व परंपरागत स्तर पहला स्तर है इनका, और इसके बाद इसके दो सब डिवीज़न हैं। ये देखा है पूरा चार से दस वर्ष के बच्चों के लिए ये पूरा मैंने लिख रखा है। परंपरागत स्तर है इनका दस से तेरह वर्ष के बच्चे के लिए। इसमें पूरा डिटेल में नहीं था तो पूरा डिटेल में मैंने सर्च करके लिख रखा है। उत्तर परंपरागत स्तर, इसे रूढ़िगत कहते हैं, रूढ़िगत से आगे वाला तेरह वर्ष से आगे के बच्चों के लिए। इनके दो दो सब डिवीज़न यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये इसके भी दो दो सब डिवीज़न। तो इस तरह से इन्होंने छः पूरे तीन के डिवीज़न ऐसे फाइव फरकेट करेंगे तो छः हो जाएंगे ना, तो इसलिए छः यहाँ पे डिवीज़न तीन के हो गए हैं। तो यही यहाँ पे दिया है कि छः उन्होंने नैतिक विकास के बताए थे, किसने, कोहलबर्ग ने। इस चीज़ को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किसका प्रयोग किसी कक्षा के विद्यार्थियों में सर्वप्रिय व त्याज्य की पहचान हेतु करना चाहिए। वो सर्वप्रिय भी हो ये लिखा है should be use to identify stars and isolates. ठीक है, स्टार्स और आइसोलेट दोनों के रूप में हो तो वो है समाजमितीय मापनी। समाजमितीय मापनी जो है कक्षा के विद्यार्थियों में से सर्वप्रिय और त्याज्य की पहचान करती है, यानी कि इस पूरी कक्षा में सबसे अच्छा कौन है और त्याज्य कौन सा है। ठीक है, त्याज्य माने जिसको नेगलेक्ट करने वाली कहानी वो वाली है। ठीक है, क्लास का स्टार कौन सा और आइसोलेटेड कौन सा है बच्चा, इस तरह की इस जो समाजमितीय मापनी है इसके थ्रू हम पता कर लेते हैं। पूरा यहाँ पे लिखा हुआ भी है। किसने दी थी ये? जे एल मोरेनो ने दी थी। अगर आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा हो दोस्तों तो मैं आपको फिर से बता देती हूँ, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कि ये जे एल मोरेनो ने दी थी। ठीक है, जे एल मोरेनो, ठीक है, इन्होंने दी थी ये समाजमितीय विधि। याद रखिएगा, इसको मैं बार बार बता रही हूँ। और समाजमितीय एक ऐसा व्यापक पद है जो किसी समूह के व्यक्ति की पसंद, अंतःक्रिया आदि और समूह के गठन आदि के मापन करने के लिए उपकरणों में प्रयोग लाया जाता है। दूसरे शब्दों में समाजमितीय सामाजिक पसंद और समूह विशेषताओं के मापन की एक विधि है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जिससे कि बच्चे की हम पसंद नापसंद पता करके कर लेते हैं कि कौन बच्चा स्टार है या कौन आइसोलेटेड है। ठीक है, निम्न में से कौन अभिक्रमित अनुदेशन, आ गया अभिक्रमित अनुदेशन फिर से में अनुपस्थित रहता है। ये इंपॉर्टेंट है, दोनों अभिक्रमित अनुदेशन पढ़ लीजिएगा, रेखीय और शाकीय, क्वेश्चन आएगा इसमें तो मैं आपको उसको बता भी दूंगी। ठीक है, तो इसका उत्तर है सहयोगी अभिक्रमण, अभिक अभिगम अधिगम। क्यों सहयोगी अधिगम? क्योंकि यहाँ पे सिंगल बच्चा ही इन्वॉल्व रहता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। एक में मान लीजिए एक कोई माइक्रो टीचिंग है तो उसमें केवल एक ही बच्चा इन्वॉल्व रहेगा, फिर अगले में एक बच्चा जब पूरी प्रक्रिया कर लेगा तब वो अनुदेशन के लिए हम दूसरा बच्चा लाएंगे। ये ग्रुप स्टडी से संबंधित नहीं होती, सिंगल सिंगल बच्चे को पढ़ाने से संबंधित होती है, इसलिए इसमें ग्रुप का जो है वो सहयोग, ग्रुप वाली जो कहानी है वो नहीं चलती है। यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है ये, ठीक है, आप देख लीजिएगा, एक एक बच्चे को लेके पढ़ाई जाती है। अगला है सृजनात्मकता का क्या संबंध है, क्या मतलब है? तो इसका मतलब है अभिसारी चिंतन से। अपसारी और अभिसारी चिंतन आप जानते ही होंगे, ठीक है। तो अपसारी चिंतन वो होता है किसी एक वस्तु के विषय में बहुत प्रकार से सोचना। अपसारी माने विस्तारित पूरा सोचना, वो है, वो हो गया अपसारी चिंतन। और इसमें क्या है, अभिसारी में क्या, एक वस्तु के बारे में विशिष्ट प्रकार से सोचना, इसको याद रखिएगा, ठीक है। कोई एक काम आप कर रहे हैं उसको अनेक तरीके से करना, वो है अपसारी चिंतन। लेकिन किसी एक काम को विशिष्ट तरीके से करना, that is called डाइवर्जेंट, ठीक है, याद रखिएगा। सृजनात्मकता वह अवधारणा है जिसमें उपलब्ध साधनों से नवीन और अनजानी वस्तुएं और विचार और धारणा को जन्म दिया जाता है। सृजनात्मकता का अर्थ है रचना संबंधी योग्यताएं, नवीन उत्पाद की रचना, मनोवैज्ञानिक दृष्टि से सृजनात्मक अवसारी चिंतन या अन्वेषणात्मक स्थिति से संबंधित होता है, ठीक है। इसी को सृजनात्मकता कहते हैं। किसी को विशेष तरीके से हर बच, सब एक चीज़ किसी बच्चे को दे दी, फिर वो बच्चे उस चीज़ से क्या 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 चीज़ें बनाना है इससे पता चलेगा। जो बच्चा सबसे अच्छा बनाएगा वो हम कहेंगे कितना ये जो है एक्टिव बच्चा है, कितना सृजनात्मक बच्चा है ना, ये होता है। फिर यहाँ पे है कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत का विकास किया गया, किसके द्वारा किया गया, तो यहाँ पे लिखा ही है पूरा, अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा किया गया सामाजिक अधिगम सिद्धांत। सामाजिक अधिगम सिद्धांत का जो है अल, जो है किसने दिया, अल्बर्ट बंडूरा ने दिया। सामाजिक अधिगम से याद कर लीजिएगा, समाज है और उसको पढ़ना है, ऐसे याद कर लेंगे तो याद हो जाएगा। बंडूरा के अनुसार प्राणी जो है वातावरणीय उद्दीपकों के प्रति यंत्रवत अनुक्रिया नहीं करता, बल्कि अनेक विकल्पों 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 में से किसी एक विकल्प को अपने पूर्व अनुभवों और अंतर्दृष्टि की सहायता से छांटता है। सही बात है, कोई उनके साथ समस्या आई है तो ऐसा नहीं कि उसमें वातावरण के अनुसार वो करता है, वो उनने जो पहले के अनुभव हैं उनके द्वारा उसको कैसे सुलझाना है, उस बात को अपने पूर्व अनुभवों को जोड़ता है, तब उसको जो है समझता है, फिर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेता है ना, ऐसा होता है। तो सेम वही यहाँ पे कंडीशन है, ठीक है, पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, इस, इसको आप पढ़ लीजिएगा। और बंडूरा ने सामाजिक अधिगम प्रक्रिया के चार सोपान बताए हैं, ये याद कर लीजिएगा। नैतिक विकास के कोलबर्ग ने कितने बताए थे, छः छः सोपान बताए थे, और इन्होंने चार बताए। इस चीज़ को याद रखिएगा, किसके, सामाजिक अधिगम प्रक्रिया के बंडूरा ने। ये क्वेश्चन इस तरह के आ जाते हैं। ये चारों सोपान लिखे हैं, व्यवहार को जानना, उनका प्रत्यक्ष, उन, उसका प्रत्यक्ष करना, व्यवहार का स्मरण करना, स्मृति को क्रिया में बदलना, अनुकरणीय व्यवहार का पुनर्वलन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, प्याजे द्वारा दी गई संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं का सही क्रम लगाना है। तो इनकी जो संज्ञानात्मक विकास था उनका बिल्कुल सही क्रम लगाना है, यानी कि पहला जो होगा वो संवेदी गामक होगा, ठीक है, संवेदी गामक होगा, हाँ पहला संवेदी गामक होगा, फिर दूसरा होगा पूर्व संक्रिया काल होगा, फिर तीसरा कौन सा होगा, तीसरा होगा मूर्त संक्रिया, और फिर चौथा होगा इनका औपचारिक संक्रिया, ठीक है, ये वाला ऑप्शन ठीक है। तो याद रखिए पहला है संवेदी गामक, फिर इनका है पूर्व संक्रिया, तो आप ऐसे याद कर लीजिएगा एस पी, ऐसे याद कर सकते हैं एस पी, फिर इसमें क्या है सी है, फिर एफ है, इस तरह से याद कर लेंगे S P C F, S P C F तो याद हो जाएगा, यानी कि सेंसोरी सेंसरी मोटर स्टेज, फिर है प्री ऑपरेशनल स्टेज, फिर है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, और फिर है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है। तीनों ऑपरेशनल है, लेकिन प्री कॉन्क्रीट और कॉन्क्रीट और फॉर्मल, और पहली तो सेंसरी मोटर है ही। तो इस तरह से एस पी सी एफ याद कर लेंगे तो आपको याद हो जाएंगे, फिर कन्फ्यूज़न नहीं होगा, ठीक है। यही शॉर्ट ट्रिक होती है, पूरा लिखा ही है इन्होंने दिया है कि जन्म से परिपक्वता तक, यानी कि जब से जन्म लिया और मैच्योर हुए हैं तब तक ज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया इन्होंने कहा चार भागों में होती है। <clears throat> पहली संवेदी गामक बता दी, ये दो वर्ष तक की आयु के लिए होती है, इसमें लिखा है, ठीक है। बच्चा जो है शरीर की गामक उनसे अनुभव करता है, चलना ये सब, हाथ चलाना अपने, ये सब है। फिर पूर्व क्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष तक इन्होंने बताई, इसमें लिखा है पूरा। इस अवस्था को पूर्व क्रियात्मक अवस्था का, इसमें क्या तार्किक चिंतन करने लगता है बच्चा, है ना, थोड़ा बड़ा हो जाता है दो से सात तक। ये पूर्व तार्किक या आंशिक तार्किक की अवस्था होती है। इस ज्ञानी जो इस अवस्था में क्या होता है, जो में अवस्था किसका विकास होता है, ज्ञानेंद्रिय गा, गामक निरूपणों से पूर्व तार्किक तार्किक चिंतन और समाधानों से समस्याओं तक आगे बढ़ना। यानी कि कोई समस्या आ गई तो उसको समाधान करने की बच्चा कोशिश करता है, आप उसे खिलौना दे दीजिए तो वो तोड़ फोड़ के उसे सही करने में लगा रहता है। फिर यहाँ पे आ गया मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से बारह वर्ष बच्चा बड़ा हो जाता है, बातें बातें समझने लगता है, मन में अपनी गतिविधियाँ लगाने लगता है बहुत सारी। प्याजे मानसिक क्रियाएं भी कहते हैं इसे, ठीक है, प्याजे मानसिक क्रियाएं भी कहते हैं इसे, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को। ये भी क्वेश्चन आ सकता है जीन प्याजे में कि प्याज जिसे प्याजे मानसिक क्रियाएं किसे कहते हैं, कौन सी अवस्था को कहते हैं, तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को कहते हैं। प्याजे मानसिक क्रियाओं से संबंधित है ये। संज्ञानात्मक कर्म होने लगते हैं इसमें, और बच्चे जो हैं संगठित संगठित होने लगते हैं अपने निकटवर्तियों के साथ, लिखा है इस प्रणाली में निकटवर्ती रूपी से संगठित होते हैं। उद्दीपन की प्रक्रियाएं होने लगती हैं, शारीरिक तौर पे किए बिना मानसिक रूप से किया जा सकता है, मतलब उद्दीपन क्रियाएं मतलब आपने अगर उन्हें डांटा या हो तो उनके बातें मन को लगती हैं बच्चों को। इस अवस्था में देख लिखा है सबसे बड़ा परिवर्तन होता है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, कौन सी स्टेज में सबसे बड़ा परिवर्तन होता है, तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता है। और मानसिक विकास पूर्व तार्किक चिंतन से तार्किक चिंतन और मूर्त चिंतन की ओर बढ़ने लगता है, वो वास्तविकता में जीने लगता है। फिर बारह वर्ष से अधिक आयु वाला जो औपचारिक क्रिया और क्रियात्मक रूप से होने लगता है, ठीक है। परिकल्पनाओं पे ध्यान देने लगते हैं बच्चे, ठीक है। अनेक इस अवस्था के समय बालक अनेक प्रकार के ऑपरेशन को संगठित कर उच्च स्तर के ऑपरेशन का निर्माण करने लगते हैं और विभिन्न प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए अनेक प्रकार के मूर्त अमूर्त नियमों का निर्माण करने लगते हैं। बहुत सारी समस्याओं को सुलझाने का कोशिश करने लगते हैं, ठीक है। ये चारों इनकी अवस्थाएं हैं, मैंने आपको इसलिए बता दी जिससे कि आपका रिवीजन हो जाए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन से सिद्धांत अभिप्रेरणा के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? अभिप्रेरणा के सिद्धांत हैं उनसे संबंधित नहीं है, यानी कि थ्योरी ऑफ मोटिवेशन से रिलेटेड है, ये मोटिवेशन से संबंधित नहीं है, तो वो है समान तत्वों का सिद्धांत जो है वो मोटिवेशनल सिद्धांत से रिलेटेड नहीं है। जबकि इसमें देखिए लिखा है मैक्लीलैंड का सिद्धांत मोटिवेशन से संबंधित है, आरोपण का सिद्धांत मोटिवेशन से संबंधित है, मैस्लो वाला मोटिवेशन से संबंधित है, लेकिन समान तत्वों वाला मोटिवेशन से संबंधित नहीं है। यहाँ पे पूरा लिखा ही है, ठीक है, ये मोटिवेशन से संबंधित नहीं है। अगला है, इसको देख लीजिएगा ये किससे संबंधित है, ठीक है। हाफ थॉर्न प्रभाव का क्या था रे, हाफ थॉर्न प्रभाव क्या है? तो हाफ थॉर्न प्रभाव यहाँ पे पूरा लिखा है, किसी प्रयोग में भाग लेने के ज्ञान का प्रतिक्रियात्मक प्रभाव है ये, ठीक है। किसी भी प्रयोग में आप भाग ले रहे हैं तो आपकी जो रिएक्शन वाला, जो इफेक्ट वाला, जो पार्टिसिपेशन के बाद जो रिएक्टिव इफेक्ट होगा उससे संबंधित है। किसी प्रयोग में भाग लेने के ज्ञान का प्रतिक्रियात्मक प्रभाव है ये वाला। कोई आप प्रयोग कर रहे हैं, उसमें भाग लेने के बाद आपका क्या रिएक्शन होगा कि मैंने भाग लिया तो क्या फ़ायदा हुआ, इसमें क्या रिजल्ट निकल के आया, इसे हॉथॉर्न प्रभाव कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, किसी शाब्दिक बुद्धि परीक्षण तथा एक निष्पत्ति परीक्षण का प्राप्त पर प्राप्तांकों के मध्य सह संबंध निम्न का सूचक है, ठीक है। किसी शाब्दिक बुद्धि परीक्षण तथा एक निष्पत्ति परीक्षण पर प्राप्तांकों के मध्य सह संबंध, इन दोनों परीक्षण की बात हो रही है और जो इन दोनों के बीच प्राप्तांकों के बीच सह संबंध है वो किसका सूचक है? तो वो जो सूचक है वो पूर्व कथनात्मक वैधता यानी कि प्रीडिक्टिव वैलिडिटी से संबंधित है। अब यहाँ पे पूरा पढ़ लेते हैं क्या है प्रीडिक्टिव वैलिडिटी। तो शाब्दिक बुद्धि परीक्षण और एक निष्पत्ति परीक्षण के मध्य सहसंबंध पूर्व कथनात्मक वैधता का सूचक है। निष्पत्ति परीक्षण क्या होता है? विद्यालय में विभिन्न कक्षाओं में विद्यार्थी साल भर विभिन्न विषयों का ज्ञान प्राप्त करते हैं। कक्षा के सभी विद्यार्थियों का ज्ञान और ज्ञानार्जन करने की सीमा एवं प्रगति एक समान नहीं होती। प्रगति उनकी कैसी होगी? किसी कक्षा विशेष के विद्यार्थियों ने किसी मात्रा में ज्ञानार्जन या प्रगति की है उसकी जांच करना आवश्यक होता है। विद्यालय में पढ़ाए जाने वाले विभिन्न विषयों में अर्जित की गई योग्यता जांच परीक्षण किया जा की जाती है। योग्यता की जांच का परीक्षण उसे ज्ञानार्जन परीक्षण या निष्पत्ति परीक्षण कहते हैं। अर्थात विद्यार्थी के विद्यालय में अध्ययन विषयक संबंधी प्रगति प्राप्ति या उपलब्धि को मापने या जांच करने के लिए निष्पत्ति परीक्षणों का निर्माण किया जाता है, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा। और ये पूरा यहाँ पे लिखा है निष्पत्ति के लिए, पूरा जब पढ़ने के बाद की प्रक्रिया पूरा इसमें दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अभिवृत्तियों के मापन हेतु इनमें से किसे प्रयोग नहीं किया जा सकता है? अभिवृत्ति का मापन है यानी कि मेजरिंग एटीट्यूड, एटीट्यूड मेजर कर रहे हैं, तो इसमें पूरा लिखा है जो कूडर प्रेफरेंस रिकॉर्ड है वो इससे संबंधित नहीं है अभिवृत्तियों के मापन से। तो पूरा अभिवृत्ति मापन की एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि अत्यधिक प्राचीन नहीं है। अभिवृत्ति मापन की प्रवृत्तियों का निर्माण कार्य 1927 में थर्स्टन ने किया था। थर्स्टन लिखा हुआ है यहाँ पे। युग्म तुलनात्मक प्रवृत्ति से प्रारंभ किया था। पहले साक्षात्कार एवं अवलोकन की सहायता से ही अभिवृत्तियों का मापन किया जाता था। केवल पहले क्या होते थे, इंटर इंटरव्यू और अवलोकन होते थे, बस इनके द्वारा ही अभिवृत्तियों का मापन होता था। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने क्या बना दी, विधि बना दी। ठीक है, कौन सी प्रविधि बना दी थर्स्टन ने, युग्म तुलनात्मक प्रवृत्ति का शुरुआत कर दी आपके एटीट्यूड के मेजरमेंट के लिए। ठीक है, तो अभिवृत्ति मापन की दो इन्होंने थर्स्टन ने क्या करा, इनके जो इन्होंने विधि बनाई तुलनात्मक, इसमें दो भागे में विभक्त कर दिया, एक व्यवहारिक और एक मनोवैज्ञानिक। व्यवहार में आपके व्यवहार को देखते हैं, मनोवैज्ञानिक में आपकी मना स्थिति को देखते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे इसमें पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको पूरा मैंने आपको बता ही दिया व्यवहारिक में क्या है। अच्छा, इसमें सब डिवीज़न में दिए हैं व्यवहारिक में प्रत्यक्ष प्रश्न पूछना, ठीक है, व्यवहारिक में क्या होगा, आपसे प्रत्यक्ष प्रश्न पूछे जाएंगे। और दूसरा है इसमें कि प्रत्यक्ष निरीक्षण किया जाएगा, एक प्रत्यक्ष पूछ पूछ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, एक सामने बैठ के आपका निरीक्षण। मनोवैज्ञानिक विधि में भी देखिए इन्हें पूरी विधि दी है, एक तो युग्म तुलनात्मक विधि है, एक क्या है थर्स्टन एवं चेव की समदृष्टि अंतर्विधि, लिकर्ट योग निर्धारण विधि और सफीर क्रमबद्ध अंतर्विधि। ये इन्होंने चार दी, इनकी दो विधियां हैं दी हुई, एक तो व्यवहारिक विधि और दूसरी मनोवैज्ञानिक, लेकिन दोनों के भी सब डिवीज़न है, इसको आप देख लीजिएगा। अगला यहाँ पे इसके साथ साथ और भी दी हैं भाई, चार के साथ साथ, ठीक है, ये देखिए और भी इन्होंने दे रखी हैं सारी विधियाँ, ये आप पढ़ लीजिएगा। इसमें पूरी आठ विधि दे रखी हैं, क्या क्या आपको ये मनोवैज्ञानिक रूप से जब आपको आपका परीक्षण करेंगे तो बहुत सारी विधियों को विधियों का इस्तेमाल करेंगे उसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि निम्न में से कौन गुणात्मक अनुसंधान का एक प्रकार नहीं है। गुणात्मक अनुसंधान से संबंधित है तो वो जो है एक्स फैक्टो फैक्टर, ये पढ़ लीजिएगा। एक्स फैक्टो का क्या होता है, कोई भी काम हो गया उसके बाद उस पर हम रिसर्च कर रहे हैं, वो एक्स फैक्टो हो गया। एक्स माना एक्स बार हो गया, ex ex post facto, ex post facto important है ये। और ये घटना अनुसंधान अनुसंधान है, निर्वंश विज्ञान अनुसंधान है, ग्राउंडेड थ्योरी है, ये सब आप पढ़ लीजिएगा। एक्स फैक्टो का तो आपको पता ही होगा कि पूरा यहाँ पे लिखा है, ये सी लिखा है इसका पूरा, गुणात्मक अनुसंधान का प्रकार नहीं है। ये देखिए, गुणात्मक अनुसंधान का उद्देश्य मानव व्यवहार तथा उसके नियंत्रित, उसे नियंत्रित करने वाले कारणों को समझना होता है। मानव व्यवहार उसको कैसे आप कंट्रोल करेंगे उसके कारण। इस विधि के अंतर्गत क्या, कहाँ, कब, क्यों, कैसे आदि प्रश्नों की जांच की जाती है। इस अनुसंधान में संकल्पना का प्रयोग नहीं होता, इसमें विकल्प सब खुले रहते हैं, आप कोई कल्पना संकल्पना नहीं लगा सकते, सब कुछ सामने है। गुणात्मक अनुसंधान मात्रात्मक के स्थान पर व्यक्तिगत अनुभवों का विश्लेषण पर उसके बल देता है कि व्यक्तिगत अनुभव क्या है। जैसे उदाहरण भी दिया है, यदि हमें शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के शिक्षण प्रभावशीलता के बारे में अध्ययन करना है तो उससे संबंधित तथ्य को सामने आते, उससे संबंधित तथ्य जो सामने आते हैं उन्हीं का प्रेक्षण रिकॉर्डिंग करके वर्णनात्मक तथ्यों के रूप में शिक्षक प्रभावशीलता की गुणात्मक तथ्यों पर टिप्पणी की जाएगी, ठीक है। गुणात्मक का पूरा इसमें दिया गया है कि हम पहले क्या करेंगे, प्रत्यक्ष अवलोकन, गहन साक्षात्कार, ये सारा उसमें करेंगे। उसमें ऐसा नहीं है कि हम कोई इसमें संकल्पना बनाएं। अगला है टाइप एक प्रकार की जो टाइप प्रथम प्रकार की निम्न प्रकार की जो त्रुटि है उससे संबंधित है। Type one error is an error caused by, किसके कारण से होती है, ये पूरा इसमें लिखा हुआ है। तो इसमें उत्तर यहाँ पे लिखा है कि सत्य होने पर भी शून्य परिकल्पना को अस्वीकृत कर देना। टाइप वन और टाइप टू की एरर होती है, ठीक है। टाइप वन की इसमें पूरा लिखा है कि टाइप वन में क्या है कि वो सत्य होगी लेकिन हम उसे स्वीकार नहीं करेंगे। दोनों का बस इतना पढ़ लेना। टाइप वन में क्या है, सत्य है लेकिन स्वीकार नहीं करेंगे। टाइप टू में क्या है, असत्य है फिर भी हम स्वीकार करेंगे। इस तरह का इसमें पूरा दिया है टाइप वन और टाइप टू का ये लिखा है। शून्य परिकल्पना को, शून्य जो परिकल्पना होती है उसे हम अशुद्ध कहते हैं। इसीलिए टाइप वन की जो होती है अगर वो सत्य है लेकिन शून्य परिकल्पना है अगर, तो हम उसे स्वीकार नहीं करेंगे। ये नकारात्मक परिकल्पना के रूप में भी जानी जाती है क्योंकि ये मानकर चलते हैं कि चरों के बीच कोई संबंध नहीं है, अर्थात दो समूहों में किसी विशेष चर के आधार पर कोई अंतर भी नहीं होगा, इसीलिए हम इसे मानते नहीं हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि जनसंख्या सजातीय है तो न्यायदर्श त्रुटि क्या होगी? If the population is homogeneous sampling error will be, sampling error पूछा है इसमें क्या होगी, तो कम होगी। अगर सजातीय है जनसंख्या एक सी जात तो उसमें वास्तव में त्रुटि आप खुद भी देखिए न्यायदर्श त्रुटि कम ही होगी, एक ही जाति के हैं तो, ठीक है। समग्र में समग्र में से निश्चित संख्या में व्यक्ति, घटना अथवा निरीक्षणों को पृथक करने की प्रक्रिया एवं पद्धति के अध्ययन के लिए संपूर्ण समूह में से एक अंश का चयन करना जो है सैंपलिंग कहलाती है। अतः जनसंख्या की समस्त इकाइयों में से अध्ययन करने के लिए कुछ निश्चित इकाइयों की एक निश्चित विधि में चयन को हम क्या कहते हैं, वही कहते हैं सैंपलिंग, कि हम पूरी निकाय में थोड़ा थोड़ा सैंपल ले रहे हैं, ठीक है। अगर सजाती हैं एक ही जाति के हैं तो हम जो सैंपलिंग करेंगे उनमें त्रुटि कम से कम होगी, तो आप खुद ही समझ रहे होंगे। अध्यापकों को कार्य संतुष्टि और विद्यालय के वातावरण के मध्य अध्यापकों की कार्य संतुष्टि और विद्यालय के वातावरण के मध्य क्या संबंध है, तो वो होता है गैर दिशात्मक परिकल्पना का संबंध होता है, ठीक है। अध्यापकों की कार्य संतुष्टि और विद्यालय के वातावरण के मध्य, ठीक है, गैर दिशात्मक परिकल्पना है, ये उदाहरण है उसका और पूरा ये लिखा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन निम्न के माध्यम से किया जाता है। किसकी द्वारा करते हैं हम सतत एवं व्यापक मूल्यांकन? तो यहाँ पे पूरा उत्तर दिया है, दोनों से करते हैं हम, ये पूरा यहाँ पे दिया हुआ है, यानी कि रचनात्मक मूल्यांकन और योगात्मक, फॉर्मेटिव और सम्मेटिव दोनों प्रकार से हम करते हैं, ठीक है। हम अगर मूल्यांकन हमें करना है बच्चों का तो फॉर्मेटिव और सम्मेटिव दोनों प्रकार से करेंगे, इस चीज़ को याद रखिएगा। और इसके सतत और व्यापक मूल्यांकन के दो मुख्य क्षेत्र हैं, एक संज्ञानात्मक और एक सह संज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक के दो हैं, रचनात्मक और योगात्मक, जो भी बताया, फॉर्मेटिव और सम्मेटिव, यही है। ठीक है, अगला तेईसवां क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला बेस्ड है। द्विपांक्तिक सहसंबंध गुणांक का जो सूत्र है वो है, तो वो सूत्र कौन सा है? सूत्र यहाँ पे ये दिया है, ये दिया है, तो ये इम्पोर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। निम्न में से कौन सा मिलान सही है? तो ये मिलान सही है के आर विश्वसनीयता और आंतरिक संगति। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है के आर. तो यहाँ पे ये ये चौबीस क्वेश्चन जो मुझे कराने थे वो करा दिए हैं। अब आगे के जो है अगली वीडियो में कोशिश करूँगी लाने की कि हाँ आगे के क्वेश्चन लाऊँ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, इसी तरह के जब हम थोड़े थोड़े क्वेश्चन याद करते रहेंगे तो हमारा रिवीजन भी होता रहेगा और पेपर भी जल्दी होने की उम्मीद है दोस्तों कि पेपर होगा, क्योंकि जो दूसरी सुनवाई हुई है हाई कोर्ट में, अब देखिए क्या हुआ है उसके बारे में पूरा डिटेल में पता चलेगा। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।